और वहां से सीधे जाना था वो रास्ता है गानी चलिए मैं अभी अन्जान रोड में बोज़ चुका हूं और पता नहीं यह रोड यह रूट कहां लेकर के जाएगी फिर भी जाते हैं आगे और देखते हैं कि यह रोड लिकलती कहां पे है तो आप मेरे वीडियो में बने रह रहे हैं और रोड यह निकलती कहां पे है तो चलिये चलते हैं फिर आप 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 कुel आप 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 अ आप झाल झाल कि अंगे अगा चेकर वंब है कि जैसे अपो पीछे देख रहे हैं यहां पूरी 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 पानी लग चुकीं है और यहां से जाने कर तर्ट में रिंद रिल्कुल बंद नियुक्ताइब और यहां से हम आगे जा नहीं सकते हैं, और आगे जाना था कोईलवल पूर तक, यह पूरा आप देख रहे हैं, पानी ही पानी लग चुका है, और रास्ता बिल्कुल बंद हो चुका है, आप लोग को देखाता हूँ, पूरा व्यूद देख सकते हैं, पूरा पानी लगा हु और आज सब बिल्कुल बंद है देखते हैं कहीं और से रस्ता अगर मिलता है तो आगे तक जाते हैं तो वरना पिर रिटन जाना पड़ेगा अससलाम अलेकुम दोस्तों उमीद करता हूँ आप सब खर्यास होंगे अच्छे सोंगे और मैं भी अच्छे से हूँ और आज का ब्लोग शुरू करते हैं कि अभी हम विर्कुवर्शिंग पार्क में मौझूद हूँ और साम का वक्त है करीब शाड़े पांच हो रहा है छो बजने को हैं मैं लिकला था कोलवर्पुर जाने के लिए लेकिन वहां का रास्ता बंद था पानी के वज़े से जिस वज़े से मैं जा नहीं पाया और नेक्ट वीडियो में इंशालला आप लोग को देखाऊंगा कोलवर्पुर जो अंग्रेजों के जमाने का बनाया हुआ पूल है तो अभी मैं जो मौजूद हूँ वीरकुरसिंग पार्क में और आज मैं तकरीबन तकरीबन 10 या 15 साल बाद आया हूँ यहां पे क्योंकि यहां पर राता नहीं हूँ अपने सिटी में मैं बाहर ही राता हूँ तो अभी आया हूँ गुमने के लिए जस्ट ब्लोग बनाने के ल अगल में ही जैन स्कूल है वहां मैं पड़ा करता था और वहां से जब चुटी होती थी तो यहां पर आकर कर रिलैक्स करता था और यहीं पर होमवर्क करता था तो अभी मैं आया हूँ ब्लोग बनाने के लिए यहां पार्क में और यहां पर बहुत सुकुन मिलता है आने प पार्क का मेरे पीछे आप लोग जैसे देख रहा होंगे मेरे पीछे जैसे आप लोग देख रहा होंगे वह बीर कवर्सिंग का स्टैचू है वहां पर लगा हुआ है यह आप लोग को नजर आ रहा होगा बहुत छोटा पार्क है जदा बड़ा पार्क नहीं है चोटा पार्क में इतना डेवलप किया गया है कि यहां पर हर चीज सुविदा है है और यहां पर सब चीज मौखुद है आप यहां पर आकर कर सकते हैं तो आप मेरे बने रहें और पार्क पुरा आप लोग देखाता हूं भी हो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं सीधे वालकिंग करने के लिए ट्रैक बनाया गया है बैठने के लिए बनाया गया है यह चोटा मुटा तलाब बनाया गया है यहां पर बोट चला करती कुई लेकिन यहां पर बोट चलना बंद हो गई है बोट किसी वज़ा से बोट चलना बंद हो गई है अब आई डोंट नो सी क्यों बंद हो गई है फता नहीं यहां पर देख रहे हैं को फप्सुरेट बनाए है कर देख रहे हैं को बनाए है यह जैसे देख रहे हैं तो यहां पर मैं जब स्कुल में था तो यहां पर आकर के तो अब ही तक मौझूद है देख देख ऑड़ा कुछीया झाल झाल आज का व्लोग आप लोग को कैसा लगा उमीद करता हूँ बहुत अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरू कर देना शुक्रिया झाल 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 झाल